नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे एक रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये तक की छपाई में कितना होता है खर्च। एक रुपये के नोट से लेकर दो हज़ार रुपये तक के नोट हम में से हर किसी ने देखा होगा। देखा होगा क्या हम सब अपने रोज़मर्रा के जीवन में उसे खर्च भी करते हैं। देश में BJP की सरकार आने के बाद से हुए नोटबंदी में हमने नोटों के नए रंग रूप में देखा है। इसके साथ ही ऐसे कई नोट से जो चलन से बाहर हो गए और कई नोट थे जो चलन में आए भी। नोटबंदी से पहले एक हज़ार के नोट चलन में थे, लेकिन बाद में एक हज़ार के नोट बंद हो गए तो दो हज़ार के नोट चलन में आ गए। ऐसे में हम सभी लोगों के मन में यह सवाल उठता है कि आखिर यह नोट किस कागज़ से बनता है और इसे बनाने में कितना खर्च होता है। नोट भले ही रंग बिरंगा दिखता हो, लेकिन उसका वैल्यू बहुत होता है। जैसे हम उदाहरण के लिए समझते हैं, पाँच सौ रुपये का नोट है तो उसका वैल्यू भी पाँच सौ रुपये का होगा। ऐसे में आइए जानते हैं नोट बनाने में कितना होता है खर्च। नोट छापता कौन है और कहाँ छपता है? भारतीय करेंसी के नोट भारत सरकार और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा छापे जाते हैं। यह सिर्फ भारतीय प्रिंटिंग प्रेस में ही छापे जाते हैं। देश भर में चार प्रिंटिंग प्रेस है, नासिक, देवास, मैसूर व सालबोनी, जो कि पश्चिम बंगाल में है। नोट छपाई का काम यहाँ होता है। इसे छापने के लिए खास तरीके का इंक का इस्तेमाल होता है, जिसे स्विट्जरलैंड की एक कंपनी द्वारा बनाई जाती है और अलग अलग इंक अलग अलग काम करती है। इसका पेपर भी खास तरीके का तैयार किया जाता है। भारत में नए नोटों की छपाई की जिम्मेदारी एकमात्र भारतीय रिजर्व बैंक के पास होती है। आरबीआई एक रुपये के नोट को छोड़कर सभी मूल्य के नोटों को छापता है। सभी एक रुपये का नोट वित्त मंत्रालय की देखरेख में छापे जाते हैं और वित्त सचिव द्वारा हस्ताक्षर किया जाता है। इस नोट पर आरबीआई के गवर्नर का साइन भी होता है। वित्त मंत्रालय एक रुपये के नोट को छापने और बाकी सभी मूल्यों के सिक्कों को मुद्रण करने के लिए भी जिम्मेवार है। भारतीय रिजर्व बैंक को ही नोट और सिक्कों को प्रसारित करने का भी अधिकार है। इसका मतलब हुआ कि वित्त मंत्रालय एक रुपये का नोट छापता है और बाकी सभी सिक्कों को मुद्रित करने, उन्हें अर्थव्यवस्था में प्रसारित करने के लिए रिजर्व बैंक को भेज देता है। ऐसे में आइए जानते हैं दो सौ रुपये से पाँच सौ रुपये तक के नोटों के बारे में। तो 2016 में नोटबंदी के बाद देश में दो सौ रुपये का नोट चलन में आया। आपको बता दें कि दो सौ रुपये नोट को छापने के लिए दो दशमलव नाइन थ्री रुपये की लागत लगती है। वहीं अगर हम बात पाँच सौ रुपये के नोट की कर ले तो इसे बनाने में दो दशमलव छः पाँच रुपये खर्च होता है। नोटबंदी के बाद से एक हज़ार और पाँच सौ रुपये का नोट चलन से बाहर हो गए थे, लेकिन बाद में पाँच सौ रुपये के नए नोट चलन में आए हैं। ऐसे में आइए जान लेते हैं दो हज़ार रुपये के नोट के बारे में। जिस तरह से दो हज़ार रुपये के नोट का वैल्यू सबसे अधिक है, उसी तरह से इस नोट को छापने में भी सबसे ज़्यादा खर्च होता है। दो हज़ार रुपये के नोट के छापने के लिए तीन दशमलव पाँच चार रुपये का खर्च होता है। आपको बता दें कि नोट की छपाई में मुख्य खर्च नोटों की छपाई में इस्तेमाल होने वाले कागज़, स्याही, सुरक्षा धागा और मशीनों की खरीद का होता है। आरबीआई को नोट बनाने के लिए कागज़ और स्याही को आयात करना पड़ता है। आइए अब हम जान लेते हैं पचास रुपये के नोट के बारे में। पचास रुपये के नोट को 2019-2020 में छापने में एक दशमलव दो दो रुपये की लागत आती थी, लेकिन इसी नोट को 2018-2019 में एक दशमलव दो चार रुपया खर्च होता था। इसके बाद ही हम अगर दस रुपये के नोट के बारे में बात करें तो इसे छपाई में जीरो दशमलव नाइन फोर रुपये का खर्च होता है। वहीं बीस रुपये के नोट को छापने में जीरो दशमलव नाइन फोर रुपये का खर्च होता है। वहीं सौ रुपये का नोट को छापने में जो है प्रिंटिंग प्रेस में अगर हम सौ रुपये का नोट की छपाई करते हैं तो इसे एक दशमलव फाइव वन रुपये का खर्च होता है। तो ये थी नोटों को लेकर जानकारी, जिसे हमने बताया कि एक रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये तक की नोटों की छपाई में कितना खर्च होता है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।